नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। हिमाचल में Congress की सरकार बने जुमा जुमा चार दिन हुए नहीं कि राज्य में बवाल पहले खड़ा हो गया है। हिमाचल इतना कर्ज में डूब चुका है कि मंत्री विभाग छोड़कर भागने को तैयार हैं। मीडिया में आकर बयानबाजी कर रहे हैं कि सरकार चलाने के लिए पैसा नहीं है, कहां से योजनाएं पूरी करें, कहां से वादों पर खरा उतरे। हालात ऐसे हो गए हैं कि सुक्खू की कुर्सी हिलती दिखाई दे रही है। हिमाचल की स्थिति ने एक बार फिर सोनिया गांधी और खड़गे की नींद उड़ा दी है, जिससे बीमार हुई Himachal Congress पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं।
क्या कर्ज में डूबा हिमाचल हो गया कंगाल? क्यों एक महीने से संकट से घिरी सुक्खू सरकार? क्या राज्य का विकास नहीं कर पा रहे सुक्खू? सुक्खू ने पीएम मोदी से क्या गुहार लगाई?
इन सवालों से हिमाचल का सियासी पारा हाई कर दिया है। आगे ट्विस्ट पर बात करें उससे पहले कैसे कंगाल की मार झेल रहा है Himachal Pradesh, कैसे Congress के मंत्री अपना पद छोड़कर भागने के मूड में है, तो चलिए बताते हैं। दरअसल हिमाचल के उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान का कहना है कि Himachal Pradesh की आर्थिक स्थिति बेहद खराब है, हमारे पास पैसे का अभाव है। Himachal Pradesh पचहत्तर हजार करोड़ रुपए के कर्ज के नीचे दबा हुआ है और इस समय सरकारी कर्मचारियों की देनदारी ही ग्यारह हजार करोड़ रुपए की है। हमारे पास डे टू डे खर्चा चलाने के लिए पैसे नहीं है। उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान ने कहा कि
पिछली सरकार ने उन पर पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्ज छोड़ दिया है। इसके अलावा सरकारी कर्मचारियों की ग्यारह हजार करोड़ की देनदारी भी है। इस तरह Himachal Pradesh पर करीब छियासी हजार करोड़ रुपए का बोझ है। ऐसे में अब Himachal Pradesh सरकार खर्चों में कटौती के साथ वित्त एकत्रित करने की योजना पर भी काम कर रही है। मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu ने अधिकारियों के खर्चे भी कम करने के साथ रेवेन्यू लीकेज की भी रिपोर्ट तलब की है।
सोचिए, जब एक दिन के खर्चे का पैसा नहीं बचा है तो जनता की क्या हालत हो रही होगी। Congress की सरकार आने से हिमाचल में बर्बादी आ गई है, राज्य का विकास ठप हो गया है। ऐसे में Himachal Pradesh का जो सरकारी खजाना है वो बिल्कुल खाली है, प्रदेश कंगाल है। सुक्खू के मंत्री ने भी रोते हुए तमाम बातें कही है। हर्षवर्धन चौहान का कहना है कि हमें Himachal Pradesh को अब नए सिरे से खड़ा करना होगा। आज हमारा रेवेन्यू कहाँ से आएगा, कहाँ पर रेवेन्यू की लीकेज है, हम इन सब बातों को लेकर लगे हुए हैं। हर मंत्री को मुख्यमंत्री ने कहा है कि अपने डिपार्टमेंट में खर्चे पर कटौती कैसे की जाए, रेवेन्यू कैसे जनरेट किया जाए, इस पर काम किया जाए। मुख्यमंत्री सुक्खू ने हर मंत्री को कहा है कि महीने में रिपोर्ट देकर बताएं कि इन सब पर कैसे काम किया जा सकता है। सरकारी अधिकारियों के खर्चों को भी कम किया जाएगा, यानी कि अब हिमाचल में हाहाकार मचने वाला है, क्योंकि सरकार अपना रेवेन्यू बढ़ाने के लिए जाहिर सी बात है राज्य में महंगाई बढ़ाई, जनता पर उसकी मार पड़ेगी तो हाहाकार मचना लाजमी है। अब जनता सुक्खू सरकार और उनकी नीतियों से परेशान हो गई है। ऐसे में बार-बार मोदी सरकार को कोसने वाले सुक्खू मोदी के चरणों में जाकर गिड़गिड़ा रहे हैं, राज्य के लिए आर्थिक मदद मांग रहे हैं। हाल ही में सुक्खू ने नई दिल्ली में पीएम मोदी से मुलाकात की है। इस दौरान करीब 40 मिनट तक दोनों में बातचीत हुई। पीएम से मुलाकात के बाद अब सुक्खू केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह से मिलने गए हैं। खबर है कि पीएम मोदी से मुलाकात में सुक्खू ने राज्य की मदद करने और अपनी कुछ योजनाओं का हवाला दिया, फंड की मांग की ताकि चीजों को थोड़ा सुधारा जा सके। लेकिन चुनौती तो सुक्खू के आगे वो वादे पूरे करने की है जो उन्होंने जनता से सरकार बनने से पहले किए थे, जिन वादों की वजह से जनता ने उनके हाथों में कुर्सी सौंपी। दरअसल हिमाचल प्रदेश की सत्ता में काबिज होने से पहले Congress ने जनता से कई बड़े वादे किए हैं। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu ने मंत्रिमंडल की बैठक में ओल्ड पेंशन स्कीम की बहाली का फैसला लिया है। ओल्ड पेंशन स्कीम की बहाली के बाद हिमाचल प्रदेश पर पहले साल में 800 से 900 करोड़ रुपए का दबाव पड़ने वाला है। इसके अलावा Congress सरकार ने 18 साल से 60 साल की महिलाओं को 1500 मासिक पेंशन देने का भी वादा किया है। Congress पार्टी सरकार के सामने इन वादों को पूरा करना बड़ी चुनौती रहने वाली है। मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu ने जब डीजल पर तीन रुपये वेट में बढ़ोतरी की थी, उस समय ये संकेत दिए थे कि आने वाले वक्त में भी जनता को बदलाव के लिए तैयार रहना चाहिए। ऐसे में केंद्रीय वित्त पोषण पर चलने वाले हिमाचल प्रदेश पर आर्थिक संकट मंडराता नजर आ रहा है। इसी तरह एक लाख युवाओं को रोजगार देने का वादा भी Congress ने सत्ता में आने से पहले जोरों शोरों से किया था। अब वादों के साथ सत्ता में तो आ गए, युवा वर्ग भी आज देख रहे हैं कि सरकार उनके लिए भी खजाना खोले, लेकिन जो खजाना पहले ही खाली पड़ा है उसे कैसे युवाओं का पेट भरा जाएगा, ये एक बड़ी चुनौती सुक्खू सरकार के लिए बन गई है। वहीं हिमाचल सरकार के खजाने पर इस बार नए वेतन आयोग की देनदारी का बोझ पड़ा है। अभी भी एरियर का 8000 करोड़ और डीए का करीबन 2000 करोड़ रुपए, कुल मिलाकर 10,000 करोड़ की देनदारी कर्मचारियों और पेंशनर्स की है। इससे लिए भी सरकार को कर्ज लेना पड़ेगा। वहीं सवाल ये भी उठ रहा है कि अपने मुफ्त के वादे सुक्खू कैसे पूरा करेंगे। दरअसल Congress ने हर घर को 300 यूनिट एक मुफ्त बिजली देने का वादा किया था, जिस पर सालाना 2500 करोड़ रुपए का और खर्च आएगा। तो कहां से मुफ्त योजना देने का पैसा आएगा, ये बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। हिमाचल के लिए 2022-23 में राजस्व घाटा तीन हजार नौ सौ तीन दशमलव करोड़ रुपए और राजकोषीय घाटा नौ हजार छह सौ दो दशमलव तीन छह करोड़ रुपए रहने की संभावना है। पार्टी को राज्य की सत्ता में लाने में मदद करने वाले सबसे बड़े वादे पुरानी पेंशन योजना की बहाली भी एक चुनौतीपूर्ण काम है। तो ऐसे में लाख चुनौतियां सुक्खू के आगे खड़ी हो गई है। खजाना भी पूरी तरह खाली है, कर्ज पर कर्ज चढ़े जा रहा है, हाथ कुछ लगा नहीं। सुक्खू के मंत्रियों का मुंह भंग हो गया है, क्योंकि वो जनता से किए वादे पर पूरा नहीं उतर पा रहे हैं, अपने इलाके का विकास नहीं कर पा रहे हैं, जिससे जनता भी उनसे नाराज हो गई है, जिसकी वजह से Congress का लोकसभा चुनाव में बुरा हश्र होने वाला है। जनता जिस भरोसे के साथ Congress को सत्ता में लाई, वो भरोसा सुक्खू ने चकनाचूर कर दिया, जिससे हिमाचल में त्राहिमाम त्राहिमाम मचने वाली स्थिति पैदा हो गई है। यानी कि अब हिमाचल में बड़ा खेल होने वाला है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए सवालों के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।